मेरा हज़ार रुपये लगा था, लद्दाख से मैं दिल्ली आ गया था। Hello guys, welcome to my YouTube channel Rahul Pandey vlogs. तो कैसे हैं आप लोग? तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि यार जो मैंने अभी बाइक राइड की थी लद्दाख की, तो उसमें मेरा कॉस्ट कितना आया था और आप लोग भी अगर प्लान कर रहे हो यार बाइक से जाने का तो आपका कॉस्ट कितना आ सकता है। इसको मैंने यार दो कैटेगरी में बांटा हुआ है। एक तो वो लोग जो वीडियोस नहीं बनाते उनका कितना कॉस्ट आएगा और दूसरा वो लोग जो वीडियोस बनाते हैं उनका कितना कॉस्ट आएगा बाइक से जाने का। कार का मैं नहीं जानता तो क्योंकि मैं कार से नहीं गया था तो उसका मैं नहीं बता पाऊंगा, तो मैं बाइक का ही बताऊंगा। तो वीडियो को यार शुरू से लेके एंड तक देखना ताकि आपको एक एक चीज़ सही से पता लगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं हम। नहीं सब्सक्राइब किया तो यार पहले सब्सक्राइब कर लो यार, ठीक है। बहुत मेहनत लगती है यार वीडियो बनाने में। वो लाल कलर का बटन है यार, वो दबा के बेल नोटिफिकेशन भी ऑन कर लेना ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आपको मिल सके। तो लद्दाख का जो एक्सपेंस था मेरा, मैं उन्हें डे वाइज लिखा हुआ है और डे वाइज मैंने क्या क्या खर्चा किया है वो भी मैं आपको बताऊंगा किस किस चीज़ पे मैंने खर्चा किया है। तो बात करते हैं डे वन की। डे वन में मैं गया था यार दिल्ली से मनाली। सबसे पहले मैंने ब्रेकफास्ट किया था झिलमिल ढाबे पे, वहाँ पे मेरा खर्चा आया था एक सौ पैंतालीस रुपये। के बाद मैंने एक हज़ार रुपये का पेट्रोल भी भराया था और उसके बाद मैं मंडी के आसपास पहुंचा था तो वहाँ पे भी मैंने दोबारा से पाँच सौ रुपये का पेट्रोल भराया था। और जब मैं मनाली पहुँचा था तो मैंने आठ सौ अस्सी रुपये का हॉस्टल लिया था। हॉस्टल काफ़ी अच्छा था, तो काफ़ी मज़ा आया मुझे वहाँ रहने में। और मैंने रात का डिनर भी किया था मनाली में, जिसके लगे थे दो सौ दस रुपये। टोटल जो हमारा पहले दिन का खर्चा आया था दिल्ली से मनाली तक का वो था सत्ताईस सौ पैंतीस रुपये। तो डे टू में यार मैं निकला था यार मनाली से पदुम के लिए और सुबह सुबह मैंने यार आठ सौ रुपये का पेट्रोल भराया था मनाली में। उसके बाद मैं अटल टनल को, सिसु को पार करता हुआ पहुंच जाता हूँ टांडी, जहाँ की मैं लेता हूँ एक जेरी कैन एक सौ चालीस रुपये का। और उसके बाद वहाँ तक पहुँचने में मनाली से मेरा थोड़ा पेट्रोल ख़त्म हो गया था तो मैंने अपनी बाइक में दोबारा से पेट्रोल भराया दो सौ रुपये का और पाँच सौ रुपये का पेट्रोल मैंने जेरी कैन में भरवा लिया था। जहाँ पे मुझे पेट्रोल ना मिले तो वहाँ मैं जेरी कैन का पेट्रोल इस्तेमाल करूँ, तो वहाँ पे मेरा पेट्रोल का कॉस्ट सात सौ रुपये आया था। उसके बाद मैं आगे चला जाता हूँ शिंकुला पास की तरफ। शिंकुला पास तो आप जानते ही यार कितना मतलब खतरनाक यार, बर्फ़ का पहाड़ ही समझो आप। जून जुलाई में वहाँ पे इतनी ज़्यादा बर्फ़ होती है ना, मतलब क्या ही बताएं। आप वीडियोज़ में जाके देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि मतलब क्या मैंने क्रॉस किया था 125 सीसी से। जब मैं नीचे उतरा शिंकुला पास से तो वहाँ पे मैंने 175 रुपीज़ का लंच किया था। उसके बाद मैं एक बड़ी वाटर क्रॉसिंग को क्रॉस करके गोनबोरंजन को पार करते हुए, पूर्णे को पार करते हुए पहुंच जाता हूँ पदुम। पदुम में यार रात को मैंने एक हज़ार रुपये का यार होटल लिया था वहाँ पे और दो सौ रुपये का डिनर किया था। तो जो दूसरे दिन का मेरा कॉस्ट था तीन हज़ार दस रुपये।
तो बात करते हैं अब तीसरे दिन की। तीसरे दिन मैं गया था यार पदुम से कारगिल। प्लान में यार यहाँ पे मेरा थोड़ा चेंज आ जाता है, मतलब कि पदुम से यार मुझे लामायुरु जाना था, सिरसिरला पास और सिंगला पास होते हुए, लेकिन उस दिन वहाँ पे ना फ्लड आ गया था तो पुलिस वालों ने वो रास्ता बंद कर दिया था। तो मेरा कारगिल का कोई प्लान नहीं था, लेकिन मुझे पदुम से कारगिल जाना पड़ा। तो सुबह तो यार मैंने कुछ खाया नहीं था, मैं डायरेक्ट लंच ही किया था। तो एक सौ तीस रुपये का मैंने लंच किया था। उसके बाद मैंने पाँच सौ रुपये का पेट्रोल डलवाया था जब मैं परकाचिक विलेज पार कर चुका था। उसके बाद मैंने बारह सौ रुपये का होटल लिया था कारगिल में। उसके बाद सौ रुपये का मैंने डिनर भी किया था। तो तीसरे दिन की मेरी टोटल कॉस्ट उन्नीस सौ तीस रुपये थी। तो बात करते हैं यार चौथे दिन की। चौथे दिन यार मैं गया था कारगिल से leh के लिए। सबसे पहले यार leh से निकलते हुए मैंने पाँच सौ रुपये का पेट्रोल डलवा लिया था। उसके बाद जब मैं मैग्नेटिक हिल को क्रॉस किया तो वहाँ पे ना बीस रुपये का टोल लगा था leh सिटी में एंट्री के लिए। उसके बाद जब मैं आगे गया था मैंने दो सौ तीस रुपये का यार लंच किया था उस दिन। और उसके बाद जब मैं leh सिटी पहुंच गया वहां पे मैं गया शांति स्तूपा देखने के लिए। और शांति स्तूपा इतना ज़्यादा अच्छा है, मतलब यार वहां से ना आप पूरा व्यू देख सकते हो यार सिटी का, पूरी leh सिटी दिखती है। आप वीडियो में जाके पूरा वीडियो देखना, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा आपको। और कैसे कैसे वहाँ जाते हैं वो भी मैंने उस वीडियो में बता रखा है। शांति स्तूपा को विजिट करने के बाद मैं वापस आ जाता हूँ अपने होटल, और होटल से वापस जाता हूँ मैं leh मार्केट में। leh मार्केट में यार मैंने थोड़ी सी शॉपिंग की थी, एक टी शर्ट ली थी और कुछ की चैन लिए थे और कुछ वहाँ लद्दाखी जो फ्लैग होते हैं ना वो ले लिया था। हालांकि यार मैंने फ्लैग आपको दिखाया नहीं, मैं फ्लैग आगे दिखाऊंगा किसी वीडियो में, उसको किसी काम के लिए मैं लेके आया था, तो आगे आप देख लोगे। शॉपिंग में मेरे खर्च हुए थे यार सात सौ चालीस रुपये। उसके बाद यार मैं वहाँ पे ना छोटा सा बच्चा था यार, वो ना बेच रहा था ब्रेड पकौड़े और काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे वो, मैंने दो तीन खाए थे। उसके बाद यार मैंने सुना था यार लद्दाखी मोमोज बहुत ज़्यादा फेमस थे, वो मैंने लिए थे यार। पैंतालीस रुपए के मैंने ब्रेड पकौड़े खाए थे, एक सौ बीस रुपये का मैंने लद्दाखी मोमोज खाया था। तो ये जो मेरा कॉस्ट था। और उसके बाद मैंने होटल के यार सोलह सौ रुपये दिए थे leh सिटी में, क्योंकि यार उस समय पीक सीजन होता है तो इससे कम तो यार कहीं मिल ही नहीं रहा था मतलब। लेकिन प्रॉपर्टी अच्छी थी, आप वीडियोस में जाके देख सकते हो। और एक चीज़ की थी यार मैंने leh सिटी में यार दो सौ रुपये का मैंने परमिट भी बनवाया था। आगे मैं बताऊंगा यार दो सौ रुपये का मैंने परमिट क्यों बनवाया था यहाँ पे। तो जो मेरा चौथे दिन का कॉस्ट था वो था चौंतीस सौ पिचासी रुपये। तो बात करते हैं अब डे फाइव। डे फाइव में यार मैं गया था leh से पेंगोंग लेक की तरफ, जिसमें कि सुबह दस रुपये का मैंने टोल दिया था जहाँ पे परमिट चेक हो रहा था पेंगोंग लेक जाने के लिए, तो वहाँ पे दस रुपये का मेरा टोल भी लगा था। और उसके बाद मैंने पेंगोंग लेक जाने के रास्ते में ना मैंने लंच भी किया था, तो वहाँ पे ना सत्तर रुपये लगे थे। मैंने चौदह सौ रुपये का एक कॉटेज लिया था पेंगोंग लेक के पास ही, और उस दिन मैंने डिनर का कोई भी पैसा नहीं दिया था। वो जो चौदह सौ का मैंने कॉटेज लिया था उसके साथ ही डिनर भी फ्री था, ठीक है। मतलब काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार था वो समय। और मेरा एक ड्रीम था यार कि मैं यार लद्दाख जाऊँ, लद्दाख में मैं पेंगोंग लेक देखूँ, वो सपना मेरा पूरा हो गया था। इस वाली वीडियो में आप जाके देख सकते हो कि यार मतलब यार मज़ा आ जाएगा आपको पेंगोंग लेक देख के। मतलब यार ज़िंदगी में मैंने कोई खूबसूरत चीज़ देखी थी ना, वो पेंगोंग लेक ही थी, ठीक है। इसके बाद उस दिन का जो मेरा टोटल कॉस्ट था पांचवें दिन का, वो था सोलह सौ बीस रुपये। अब बात करते हैं डे सिक्स की। डे सिक्स में यार मैं पेंगोंग से हानले के लिए गया था, जिसमें कि यार मेरा कॉस्ट आया था थाउजेंड रुपीज़। और थाउजेंड रुपीज़ इसलिए आया था क्योंकि यार उस दिन मैंने पूरे दिन कुछ भी नहीं खाया था, लंच भी नहीं किया था, ना ब्रेकफास्ट किया था। मैं चुपचाप चला गया था पेंगोंग से हानले, और बहुत ज़्यादा दूर नहीं है पेंगोंग से हानले, वो आधे दिन में आप पहुंच जाओगे, लेकिन आधे दिन में आपको कुछ मिलेगा भी नहीं, ना कोई दुकान, ना कोई बंदा, ना कुछ, आप बस चलते रहो। इसलिए मैंने कुछ खाया भी नहीं और ना ही मेरा कोई खर्चा हुआ। बस एक हज़ार रुपये मैंने दिए थे हानले वाले होम स्टे में, जहाँ पे मैं रुका था, और वहाँ पे डिनर के लिए भी मुझे पैसे नहीं देने पड़े, वो डिनर वहाँ पे फ्री था, वहाँ पे चाय वगैरह भी फ्री थी। तो हज़ार रुपये उस दिन का मेरा कॉस्ट था। और सबसे बड़ी चीज़ मैं आपको बता दूं कि यार पेंगोंग से हानले जाने के रास्ते में ना मुझे भाई बहुत ही भयंकर बाउंडर मिला था। मतलब उस बाउंडर से यार मतलब यार ऐसे जान बची ना मेरी, मतलब यार उस वीडियो में जाके आप देखना, मतलब बाउंडर ने मुझे कैसे हिला दिया था, समझ रहे हो। मतलब यार अब क्या ही बताऊं, वीडियो में जाके देखोगे तो समझ में आएगा आपको। लद्दाख zanskar की पूरी प्लेलिस्ट देखना, ऐसे भयंकर भयंकर सीन है ना उसमें, मतलब मजा आ जाएगा आपको। तो ये हो गया डे सिक्स। तो डे सेवन की शुरुआत करते हैं यार। हानले से हम सुबह सुबह चले गए थे उमलिंगला पास। वहाँ पे मेरा कोई भी खर्चा नहीं हुआ था जाने आने में, लेकिन मैंने एक चीज़ अचीव कर ली थी यार। उमलिंगला पास अपने आप में एक मायने रखता है यार, एक जगह जो कि यार वर्ल्ड हाईएस्ट मोटरेबल रोड है, जिसकी हाइट यार 19,024 फीट है। और हमारी honda shine 125 सीसी भी वहाँ पहुँच के मतलब यार देख रहे हो धमाल मचा रही है। अब वीडियो में देखना मजा आएगा आपको। जब उमलिंगला से वापस आ चुके थे तो हम निकले पांग के लिए। पांग जाते समय हम लोगों ने यार हानले में जिस होम स्टे में रुका था ना मैं, वहाँ से ही ब्लैक में पेट्रोल ले लिया था। एक सौ पचास रुपये लीटर दे रहे थे वो पेट्रोल, तो मैंने एक हज़ार पचास रुपये का यार ले लिया था। उसके बाद जब मैं आगे बढ़ा पांग की तरफ तो मैंने साठ रुपये का यार वहाँ पे लंच किया था। उसके बाद हमने ब्लैक में तीन सौ तीस रुपये का और पेट्रोल ले लिया, मैंने और किरण ने। किरण कौन है यार वो वीडियो में जाके देखना, आपको समझ में आ जाएगा। और वहाँ पे हमारे साथ पेट्रोल का स्कैम हो रहा था, वो पूरा स्कैम भी आपको समझ में आएगा कि पेट्रोल का स्कैम लद्दाख में कैसे होता है। तो उस वीडियो को मैं जाके ज़रूर देखना और कमेंट करके मुझे बताना कि आपको क्या समझ में आया। रात को यार हमने यार शेयरिंग में ले लिया था रूम, क्योंकि यार हमारे बस काम चलाओ ही मिल रहा था, बहुत अच्छा नहीं मिल रहा था कहीं, बहुत छोटा सा लोकेशन है यार, मतलब सौ मीटर के रेंज में ही होगा, काम चलाओ सा मिला था। पाँच पाँच सौ रुपये हमने शेयरिंग में ले लिया था, मैंने पाँच सौ रुपये दिए थे, पाँच सौ रुपये किरण ने दिए थे, तो हज़ार रुपये में उस दिन हमारा हो गया था। तो वहाँ पे मैं अपने पाँच सौ रुपये ही गिन रहा हूँ क्योंकि मैं अपना बजट बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद चालीस रुपये का यार मैंने कुछ खाया था वहाँ पे। तो उस दिन हानले से पांग तक पहुँचने का मेरा जो टोटल कॉस्ट था वो था उन्नीस सौ अस्सी रुपये। तो बात करते हैं डे एट की। डे एट में यार मैं आया था पांग से दिल्ली, यानी कि मतलब लद्दाख से दिल्ली, मतलब अपने आप में एक, एक एक्सट्रीम राइड कर दी थी यार मैंने, मतलब समझ रहे हो कि अपने आप को इतना ज़्यादा पुश कर दिया था ना, उतना मैंने कभी नहीं किया था। वाली वीडियो देखना बहुत ही एक्सट्रीम राइड है, मतलब जान लगा दी थी मैंने उसमें एकदम, समझ रहे हो। तो उस वाली वीडियो में जाके देखना, आपको बहुत ही मजा आएगा देखने में, और कमेंट करके बताना कैसी थी वो वीडियो। उस दिन मेरा खर्चा हुआ दो सौ दस रुपये यार खाने में और एक हज़ार रुपये मेरा पेट्रोल में लगा था, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा मेरा बाइक माइलेज देता है, तो माइलेज टू माइलेज डिपेंड करता है। आपकी ज़्यादा सीसी की बाइक है तो यार उस हिसाब से आप देख लेना। मेरा हज़ार रुपये लगा था, लद्दाख से मैं दिल्ली आ गया था। तो उस दिन मेरा टोटल खर्चा हुआ था बारह सौ दस रुपये। तो ये थे मेरे आठ दिन के खर्चे जो कि मैंने लद्दाख राइड पे किए थे। तो इस वाले पूरे बजट का टोटल ये था कि यार पंद्रह हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये लगे थे मेरे, ठीक है, डे वाइज करके। अलग अलग भी मैं इसको बता देता हूँ कि यार मेरा होटल पे कितना खर्च हुआ और फूड पे कितना खर्च हुआ और पेट्रोल पे खर्चा कितना हुआ, ठीक है। जो मेरा पेट्रोल पे खर्चा हुआ था वो था चौवन सौ अस्सी रुपये। जो मेरा होटल पे खर्चा हुआ था वो हुआ था यार पचहत्तर सौ अस्सी रुपये और जो मैंने फूड खाया था वो था पंद्रह सौ तीस रुपये का। इसके अलावा यार मैंने कुछ मिसलिनियस चीज़ें ली थी, जैसे शॉपिंग की थी, टिकट ली थी, टोल दिया था, तो टोटल होता है यार पंद्रह हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। ये वो कॉस्ट है पंद्रह हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये जिसको कि वीडियो नहीं बनाना है, सिंपली एक लो सीसी की बाइक लेके जाना और आना। जो बंदा ये कर रहा है तो उसके आएंगे पंद्रह हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये। ऊपर नीचे भी आ सकता है, कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, दो चार हज़ार इधर दो चार हज़ार उधर, ये तो डिपेंड करता है कि आप किस जगह रूम ले रहे हो और क्या खा रहे हो, कितना पेट्रोल लगा रहे हो, ठीक है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। मेरे जितने आए थे वो मैंने आपको बता दिए। अब इसमें एक चीज़ ये आता है कि जो लोग वीडियो नहीं बनाते ये उनके लिए था, लेकिन अब मैं वो बताऊंगा कि यार जो लोग वीडियो बनाते हैं, ठीक है, जैसे वीडियो को उनको कोई सामान लेना होगा तो वो उनके ऊपर भी डिपेंड करता है वो क्या सामान लेते हैं। तो मैं एज ए यूट्यूबर गया था कि यार मेरे को वीडियो बनानी थी, तो मेरे कुछ और भी गैजेट थे जो मैंने लिए थे इस ट्रिप में, तो उसका खर्चा भी मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं यार परमिट की। परमिट यार मैं यहाँ से लेके गया था। परमिट का डेट यार ना मुझे एक दिन पहले का मिला था। जो मेरा डेट था ट्रैवल का वो पूरा डेट तक का नहीं मिला था, एक दिन पहले के ही मिला था। तो इसलिए मैंने दो सौ रुपये का वहाँ पे भी परमिट लिया था और चार सौ चौंसठ रुपये का यहाँ पे भी परमिट लेके गया था। तो उसकी कहानी देखनी है तो आप leh टू पेंगोंग लेक वाला वीडियो देख लेना, मैंने उसमें पूरी कहानी बता रखी है कि क्या चक्कर है परमिट का, ठीक है, उसमें आपको जाके पता लग जाएगा। और दूसरी चीज़ यार मैंने सत्तर रुपये का ना फोटो स्टेट कराया था। जब भी मैं कोई नई राइड पे प्लान करता हूँ तो मैं उसको सॉफ्ट कॉपी में तो रखता हूँ, लेकिन उसका हार्ड कॉपी भी लेके जाता हूँ। कहीं क्या पता यार मोबाइल कहीं बंद हो जाए या फिर मैं मैप ना देख पाऊँ या फिर कुछ और हो जाए, तो मैं हार्ड कॉपी भी लेके जाता हूँ, उसको मैं प्रिंट आउट कराया था, तो सत्तर रुपये उसका लगा था। उसके बाद यार मैंने नए टायर डलवाए थे अपनी शाइन में फ्रंट वाले, तो वो अट्ठारह सौ रुपये के आए थे। उसके बाद मैंने नया गोप्रो भी लिया था जो कि ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का आया था। फिर मैंने गोप्रो के लिए फोर थाउजेंड का माइक अडाप्टर लिया था, फिफ्टी एट हंड्रेड का बैटरी लिया था और आठ सौ रुपये का यूलांजी केस भी लिया था और बाईस सौ रुपये के मैंने कुछ मेमोरी कार्ड्स भी लिए थे। इस बार मैं पंचर किट भी ले गया था जो कि फोर एटी नाइन रुपीज़ की थी और मैं जे हुक लेके गया था जो कैमरा लगाते हैं हम हेलमेट पे, तो उसके लिए एक जे हुक आता है, तो वो थ्री नाइन्टी रुपीज़ का मैंने एक लिया था। उसके बाद एयर पंप लेके गया था मैं पंचर बनाने के बाद हवा भरने के लिए, वो बारह सौ रुपये का आया था। और उसके बाद तेरह सौ रुपये का ना मैंने एक स्टैंड लिया था। वो स्टैंड यार गोप्रो को खड़ा करने के लिए था मेरे बाइक पे। अगर आपने मेरी वीडियोस देखी हो तो उसमें मैंने फ्रंट में एक हीरो गोप्रो अलग से लगाया हुआ था ताकि वो मुझे शूट कर सके। उसके बाद यार मेरी इकहत्तर सौ रुपये की यार बाइक सर्विस की कॉस्ट आई थी, इतनी आती नहीं है। मैं हज़ार रुपये के अंदर अपनी बाइक सर्विस करा लेता था, लेकिन इस बार सात हज़ार एक सौ रुपये लग गए, क्योंकि यार उसमें कुछ पार्ट ख़राब था। और ना मैं जब भी सर्विस कराता हूँ ना, मैं उसको रिपेयर नहीं कराता वो पार्ट, मैं ना पार्ट चेंज करा देता हूँ, इसलिए मेरी बाइक की लाइफ इतनी ज़्यादा है। चार चार सौ रुपये के दो अलग से माउंट लिए थे गोप्रो के, जो मैंने नया गोप्रो लिया था। उसके बाद मैंने तीन सवा तीन सौ रुपये के कुछ खाने के लिए लिए थे अपने ट्रिप के लिए, जैसे कि मेडिसिन हो गया, बिस्किट्स हो गए, या कोई और च्युइंगम हो गई, नमकीन हो गई, ये सारी चीज़ें मिला के तीन सवा तीन सौ रुपये खर्च हो गए थे। जो मैंने आपको अलग से खर्चे बताए, इसका टोटल जो आता है वो होता है fifty five thousand six hundred and seventy eight rupees. और पहले वाला जो मैंने खर्चा बताया था वो था fifteen thousand nine hundred and seventy rupees. अगर दोनों को हम जोड़ लें तो हो जाते हैं अपने seventy one thousand six hundred and forty eight rupees. तो ये था टोटल कॉस्ट मेरे leh ladakh बाइक राइड का। अगर आप वीडियोस नहीं बनाते हो तो मैं एक बार आपको फिर बता देता हूँ कि यार अगर आप वीडियोस नहीं बनाते हो तो पंद्रह से बीस हज़ार रुपये ही आपका खर्चा आएगा, ठीक है। और बाकी डिपेंड करता है कि आप किस व्हीकल से जा रहे हो और कितना पेट्रोल लग रहा है, कहाँ रह रहे हो, क्या खा रहे हो। और उसके बाद जो वीडियोस बनाते हैं तो यार वो अगर कुछ नया गैजेट लेते हैं तो इसमें खर्चे बढ़ते रहेंगे, जो भी आप जिस हिसाब से गैजेट लेते हो, ठीक है। अगर आप यूट्यूबर हो और गैजेट नहीं भी लेते हो तो उसके बाद भी आपका बीस पच्चीस हज़ार रुपये आपका खर्चा आ जाता है, क्योंकि यार एंड टाइम में ऐसा लगता है कि यार ये ले लें वो ले लें, तो कुछ ना कुछ आदमी ले ही लेता है, तो इस हिसाब से ये खर्चे होते हैं। तो ये था मेरे लद्दाख राइड का पूरा बजट, कितना पैसा लगा था। और आप भी इस वीडियो के हिसाब से यार आपको हेल्प हो जाएगी कि यार आप कैसे अपनी ट्रिप को प्लान करोगे, ठीक है। बाकी डिपेंड करता है कि यार कौन कितना खर्चीला है, कहाँ रहता है, क्या खाता है, कितना पेट्रोल यूज़ करता है, किस गाड़ी से जा रहा है, किस मोटरसाइकिल से जा रहा है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मेरा इतना खर्चा था तो मैंने ये आपको बता दिया। इस वीडियो से अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है या कि यार आपको कहाँ पे स्टे मिलेगा, कहाँ फूड मिलेगा, कहाँ पेट्रोल मिलेगा, ये अगर आपको कोई भी डाउट हो तो यार कमेंट करके आप मुझे पूछ लेना। मेरा इंस्टाग्राम पे आप मैसेज भी कर सकते हो, वहाँ पे भी मैं अवेलेबल रहता हूँ। कमेंट करोगे यहाँ यूट्यूब के नीचे, वहाँ पे भी मैं आपका जवाब दे दूंगा। और वीडियो आपको कैसी लगी तो यार कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, कौन सा पार्ट आपको सबसे ज़्यादा अच्छा लगा वो ज़रूर बताना यार। वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगी हो तो यार लाइक ज़रूर करके जाना यार, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो यार, जो भी LADAKH TRIP का यार बार बार प्लान कर रहे हैं, उनके प्लान जो फेल हो रहे हैं ना, अक्सर दोस्तों में यार फेल हो जाता है प्लान कि यार लद्दाख चलते लद्दाख चलते हैं, लेकिन वो जा नहीं पाते। तो इतना सस्ता बजट है तो उनके साथ भी शेयर कर दो, क्या पता वो चले जाए। तो मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।